तो मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल sujayfantasy में आपका स्वागत है। आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो है इंग्लिश काउंटी चैंपियनशिप। ये कौन सा मैच है भैया? टेस्ट मैच है, ठीक है। सबसे पहले मैं बता दूं, इंग्लैंड में ये चलता है डोमेस्टिक का जो टेस्ट वगैरह मैच होता है वो ये चार से पाँच दिन आपको होता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो अगर आप फर्स्ट दिन खेल रहे हो तो ये मत सोचना कि भैया मैच कब ख़त्म होगा, मैच कब ख़त्म होगा, ये मत पूछना। और टेस्ट के मैचेज हैं ना ये काउंटी तो खास करके मैं दो साल से ये काउंटी खेल रहा हूँ, ये तीसरा साल है। और हम लोग का काउंटी कितना बेस्ट हो जाता है जो हमारे रेगुलर व्यूवर्स हैं वो आपको बता देंगे, ठीक है। जो जानते हैं, जो रेगुलर व्यूवर्स हैं वो तो जानते ही हैं कि कैसे हम लोग का ये क्लीन स्वीप जाता है। और मैं आपको हर एक प्लेयर का डिटेल से बात करूंगा। और ये जो काउंटी होता है ना, इसमें हम लोग के लिए जीतना बहुत ज़्यादा आसान होता है। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ गाइस कि आप डोमेस्टिक मैचेस को कवर करो। हाँ, आईपीएल खेलो, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आईपीएल नहीं खेलो, आईपीएल भी खेलो, टीम भी मिल रही है आपको हमारे telegram चैनल पे। telegram चैनल से कैसे आपको जुड़ना है वो मैं आपको आगे बताते चलूँगा। तो पूरे वीडियो को ध्यान से देखना, एक एक प्लेयर के बारे में, मैं एक एक प्लेयर के बारे में, दोनों टीमों का हालांकि स्क्वाड आ चुका है, एसेक्स का तो स्क्वाड आ चुका है, केट का पिछले वाला ही स्क्वाड है। मैं आपको अभी बता दूंगा कि कौन कौन से प्लेयर आपको खेलते हुए दिखेंगे। पूरा डिटेल से बात करेंगे, कैसे आपको स्मॉल लीग की टीम बनानी है, कैसे आपको ग्रैंड लीग की टीम बनानी है, सारा कुछ, ठीक है। और इंपॉर्टेंट बात यह है कि बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जिनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन प्लेयर भैया एकदम गोल्डन कैरेट का चौबीस कैरेट वाला प्लेयर है और उसको हम लोग अपने टीम में लेकर जाने वाले हैं। तो भैया पूरे वीडियो को ध्यान से देखना और एक मिनट भी स्किप नहीं करना, ठीक है। अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा बोरिंग हो रहा है या फिर वीडियो लंबा जा रहा है तो आप कुछ नहीं करो, टू एक्स स्पीड पे चला लो इसको, ठीक है। लेकिन पूरा वीडियो देखोगे ना तो मैं हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ गाइस, आप इस मैच को क्लीन स्वीप करोगे और आप अच्छा खासा इस मैच में पैसा जीतने वाले हो। और मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, ये मैच जो होने वाला है वो आपके लिए जैकपॉट मैच साबित होने वाला है। तो भैया इस मैच को तो बिल्कुल भी मिस नहीं करना, मिस करोगे फिर आपकी लापरवाही है। और देखो कुछ पाने के लिए कुछ तो खोना पड़ता है ना गाइस, तो थोड़ा सा तो मेहनत आपको करना पड़ेगा इस अभी वीडियो को देखने के लिए, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं यहाँ से आरंभ। लेकिन पिछले साल का क्या परफॉर्मेंस था इनके टीम का वो पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखो पिछले साल जो परफॉर्मेंस था ना वो आप केंट का देखो कितना नंबर पे टीम थी और यहाँ पे एसेक्स का देखो कितना नंबर पे टीम थी। केंट सिर्फ बीस पॉइंट ला पाई थी, ठीक है, ये ध्यान रखना। दो मैचेस खेले थे उसमें एक मैच उन्होंने विन कर रखे थे। और यहाँ पे देखो एसेक्स का अट्ठाईस पॉइंट रहा था, मतलब ठीक ठाक यहाँ पर एसेक्स तीन नंबर पे चल रही थी और यहाँ पे केंट सात नंबर पे चल रहा है। अब यहाँ पे मैंने आपको बता दिया। अब हम लोग आते हैं गाइज कहाँ पे, स्टार्ट्स के ऊपर। अब एसेक्स का प्ले स्क्वाड डिक्लेयर हो चुका है, ठीक है, यही सारे बंदे आपको खेलते हुए दिखेंगे। अब कौन कौन से हैं, निक ब्राउनी, एलिस्टर कुक के साथ आपको खेलते हुए दिखेंगे ओपनिंग करते हुए। फिर Tom Bestney, Dan D Lawrence, Matt Critchley, Simon Harmer, Doug Bracewell, Paul Walter, Shane Snater, Jamie Potter और बेन एलिसन, यही रहने वाला है। और दो प्लेयर और हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ कौन है वो दो प्लेयर। हाँ ये दोनों हैं, ठीक है। ये दोनों को भी अगर playing 11 में खेलते हुए दिखेंगे तो अंडर एस्टिमेट नहीं करना, खेल सकता है, ठीक है। तो ये थोड़ा देख ध्यान लेकर के चलना। तो ये इनका स्क्वाड मैंने आपको दिखा दिया।
अब बात करते हैं कि इनके पिछले साल का टेस्ट का परफॉर्मेंस कैसा रहा था। आप देखो विन करके आ रही थी team, draw win win draw draw win draw draw win win win. अब यहाँ पे देखो तो सिर्फ एक मैच है जिन्होंने पिछले साल हारी थी इनकी टीम। अब इस साल का अगर परफॉर्मेंस देखोगे तो एक मैच ड्रॉ रहा है और एक मैच विन करके आ रही है। इससे इसकी जो टीम है ना वो बहुत ही कम चांस है कि वो हारती है, ठीक है। अब इनके प्लेयर के स्टैट्स में दिखाऊंगा ना तो आपको ये विश्वास भी होगा कि आपको किस प्लेयर को कब और कैसे रोटेट करना है, ठीक है। अब स्टैट्स डिस्कस करते हैं तो यहाँ पे आप देखते चलो, निक ब्रॉनी आपको दिखेंगे। अ, इनका देखो पिछले साल का स्टैट्स है और ये जो अभी, अ, रिसेंटली इनका दो मैचेस निकला है ना टेस्ट का, उसमें क्या इनका परफॉर्मेंस रहा है वो देख लो। अगर आप पिछले साल का रिकॉर्ड देखोगे तो यहाँ पे देखो 50 रन है, 71 रन है, 43 रन है, 33 रन है। कुल मिलाकर के परफॉर्मेंस उतना कुछ खास नहीं था, लेकिन बंदा 107 और 102 रन भी बना रखा है। लेकिन ज़्यादातर देखोगे ना तो ज़्यादातर मैच में फ्लॉप ही रहा है। और अभी जो 2023 में भी इन्होंने खेल रखे हैं ना मैचेस वगैरह, उसमें भी इनका कुछ खास नहीं है। 22, 24, 10, 15 आपको स्कोर बनाता हुआ दिखेगा, कुछ खास परफॉर्मेंस इनका नहीं है। तो आप चाहते हो तो ग्रैंड लीग में आप इनको फोकस कर सकते हो, स्मॉल लीग में तो उतना प्रीफर मैं नहीं करूँगा जितना अभी और अदर प्लेयर, इनसे और बेटर चॉइसेस के प्लेयर आपको मिल जाएंगे, तो आप उन्हीं को प्रीफर करो, इनको प्रीफर नहीं करो। अब एलेस्टर कुक के ऊपर आते हैं, ये क्या हो जा रहा है गाइस, अब चलो एलेस्टर कुक के ऊपर आते हैं। तो देखो एलेस्टर कुक का परफॉर्मेंस देखोगे पिछले साल तो बंदा 145 बनाया था और 107 बनाया था, 102 बनाया था। परफॉर्मेंस कुछ खास उतना नहीं दिखा था, हालांकि 100 और 165 स्टार्टिंग के टूर्नामेंट में मारा था, लेकिन 3-4 शतक मार रखा है, ठीक है। लेकिन जो अभी 2023 में इनका परफॉर्मेंस रहा है एलिस्टर कुक का, थोड़ा सा एज, एजेड वाला प्लेयर है और चलने के चांसेस इनके बहुत ज़्यादा कम रहते हैं। लेकिन एक बात ध्यान रखना कि जो सामने वाले टीम के बॉलिंग अटैक है ना वो उतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है जितना कंपेयर टू इनकी टीम है। तो हो सकता है आपको एलिस्टर कुक चलता हुआ दिखेगा, क्योंकि ये जो मैच है ना वो स्ट्रांग वर्सेस वीक का मैच बनने वाला है। इसेक्स को, इसेक्स जो टीम है वो आराम से इस मैच को विन करने वाली है और इनके प्लेयर है ना वो आपको डोमिनेट करते हुए दिखेंगे। तो थोड़ा अंडर एस्टिमेट मत होना, अपनी टीम में आप लेकर के इनको आराम से जाओ, कोई दिक्कत वाली बात आपके लिए नहीं रहने वाली है। अब कहानी होती है आगे टॉम बेस्टनी के ऊपर। आप देखो इनका 43 और 48 परफॉर्मेंस है। बाकी अगर पिछले साल के बारे में बात करते हैं तो देखो 90, 46, 30, 24, कुल मिलाकर के परफॉर्मेंस उतना कुछ खास नहीं है। मैं अभी के लिए बोलूँगा कि अगर आप चाहते हो ट्राई करना, ठीक है, रिस्क टेक करो तो आप लेकर के जा सकते हो। और एलिस्टर कुक भी उसी टाइप के प्लेयर है जो आपको परफॉर्मेंस, देखो मैं इतना लेट लग रहा है, मैं आपको एक एक चीज़ बारीकी से समझा रहा हूँ, हर प्लेयर के बारे में डिटेल से बात करो, हालांकि वीडियो लंबा हो जाएगा, लेकिन आपको भाई मेरा काम है समझाना, ठीक है। तो आप पहले अच्छे से ढंग से समझ लो। और कल के मैचेस तो भैया हम लोग के लिए अच्छा खासा रहेगा। और स्क्रीनशॉट भी मेरे भरे पड़े हैं telegram पे, ठीक है। तो जो पिछले दो काउंटी के मैचेस गए हैं वो कैसे गए हैं, स्क्रीनशॉट भरे पड़े हैं, वो तो आपको telegram पे ही पता चल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है telegram का, चाहते हो तो ज्वाइन कर लेना, लेकिन वीडियो को देख लो पहले। उसके बाद आते हैं सिमोन हार्मर। भैया ये बहुत ही गजब वाला प्लेयर है। आप देखो इनका, मैं विकेट दिखाता हूँ आपको पिछले साल का इनका परफॉर्मेंस, 8 विकेट, 5 विकेट, 8 विकेट, 7 विकेट।
पाँच विकेट, तीन विकेट, दो विकेट। भैया जब भी ये परफॉर्मेंस करता है ना, लम्हड़ वाला विकेट लेता है यार ये, ठीक है। और आपको अच्छा खासा बॉलिंग करता हुआ भी दिखेगा। हालांकि अभी जो रिसेंटली अभी जो खेला है इस टूर्नामेंट में उतना कुछ खास नहीं कर पाया, लेकिन बंदा बहुत ही तगड़ा वाला है। आराम से अगर पहले बॉलिंग करती है ना इनकी टीम तो सिमोन हार्मन कल तो विकेट बहुत ज़्यादा लेने वाला है, एक बात सबसे पहले तो ये तय है। तो आप अब इनको अपने टीम में बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना, आराम से अपने टीम में लेकर के जाओ। हालांकि एक एक दो दो विकेट इसको मिला है रिसेंटली, लेकिन परफॉर्मेंस बहुत ही ज़बरदस्त वाला ये प्लेयर है और कैप्टन बनाने लायक प्लेयर है। मैंने आपको पिछले साल का रिकॉर्ड दिखा दिया भाई, इतने सारे इन्होंने मैच जो पिछले बार खेले थे उसमें क्या क्या परफॉर्मेंस था सामने आपके सामने लिखा हुआ है। बंदा इकसठ चौवन मतलब बैट पचहत्तर मतलब बैटिंग से भी अच्छा खासा कर जाता है। तो कैप्टन के डिफॉल्ट आप इन्हीं को बना सकते हो, जो कि आपके लिए सबसे बेस्ट चॉइस रहने वाला है। हालांकि वो सारा कुछ पिच रिपोर्ट टॉस के बाद मैं डिस्कस करके बताऊंगा कि आप किसको कैप्टन वाइस कैप्टन। अभी चलेंगे हम लोग ड्रिल पे, जब ये सारा कुछ स्टैट्स वगैरह डिस्कस कर लेंगे तो ठीक है। आते हैं अब स्नैन, सैन स्नैटर के ऊपर। अब इनका देखो क्या रिकॉर्ड है। अभी 2023 में कुछ खास नहीं कर पाया, लेकिन कल के मैचेज में आपको खास 100% करेगा। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि एक बंदा था सैम कुक, ठीक है। लास्ट वाले मुकाबला अगर आप उनका देखोगे ना तो सैम कुक खेल रहा था, लेकिन कल वाले मुकाबले में सैम कुक नहीं खेलने वाला है और उन, उसी का फ़ायदा इसको मिलने वाला है। और ये बंदा बहुत ही धराधर धराधर विकेट निकालने वाला है। तो जितने भी इस के बॉलर होंगे ना उनको अपनी टीम में तो हंड्रेड परसेंट रखना। इकहत्तर बहत्तर उनासी सारे इसी का विकेट निकाल रखा है भाई, तीन विकेट छः विकेट मतलब तीन विकेट अच्छा खासा विकेट निकाल लेता है। हालांकि यहाँ देखोगे तो विकेट नहीं मिला है, लेकिन यहाँ देखो तो लास्ट वाले मुकाबले में इनको दो विकेट मिला था और कल के मैचेज में हंड्रेड परसेंट विकेट मिलेगा। अब डैन लॉरेंस के ऊपर आते हैं। अब देखो 105 बनाया है अभी रिसेंटली, उसके ऊपर से सैंतीस बनाया है, उनचालीस बनाया है, और बाकी यहाँ देखोगे तो कुछ खास उतना परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन अठहत्तर चौवालीस मतलब मतलब एवरेज रिकॉर्ड है। ऐसा नहीं है कि आपको परफॉर्मेंस करके नहीं देगा, थो, थोड़ा बहुत तो कर ही जाता है। तो अपने टीम में आप लेकर के जा सकते हो, जो कि मैं लेके जाऊँगा। अब आते हैं जैमी पॉटर के ऊपर। अभी रिसेंटली इनके मुकाबले देखो छः छः विकेट बंदा निकाल के आ रहा है, तीन विकेट दो विकेट एक विकेट। अभी उससे पहले पिछले साल का रिकॉर्ड देखोगे ना तो उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन विकेट निकाल रखा है तीन दो दो विकेट दो विकेट दो विकेट चार विकेट तीन विकेट। परफॉर्मेंस ऐसा नहीं है कि आपको विकेट नहीं निकालता हुआ दिख रहा है, हमेशा निकालता है विकेट, परफॉर्मेंस भी आपको अच्छा खासा करके देगा। तो अपने टीम में आप लेकर के इनको तो हंड्रेड परसेंट, और जो भी बॉलर है ना जेमी पॉटर हो स्नैटर, अभी चलेंगे ड्रिल पे तो मैं आपको बताऊंगा ढंग से, ठीक है। अब चलो आगे बात करते हैं मैट क्रिचली, इनका देखो ये तो बंदा आपको कोई करे चाहे ना करे, ये तो बंदा परफॉर्मेंस करके देगा। अठहत्तर पैंतीस पचपन तिरपन, अभी 2023 का परफॉर्मेंस है। पिछले साल का रिकॉर्ड देखोगे तो उतना कुछ खास नहीं है। आप देखो यहाँ सात रन एक विकेट है, एक विकेट है, एक विकेट है, सैंतालीस रन है, तीन विकेट है, एक सौ बत्तीस उनचास, उसका कुछ खास प्रदर्शन नहीं आया था। लेकिन अभी जो शुरुआती के देखो, अभी जब काउंटी स्टार्ट होता है ना, इसका यही खेला है, ये जब काउंटी स्टार्ट होता है तो मीट क्रिचली आपको बहुत अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिखेगा। और जैसे जैसे टूर्नामेंट बीतते जाता है ना, फिर ये बंदा थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे करते करते स्लो होता चला जाता है। तो स्टार्टिंग के भी काउंटी के मैचेज में हम लोग तो रखेंगे, और खास करके तो सिर्फ ड्रिल पे काउंटी का मैचेज होता है ना, एक दिन में काउंटी के मैचेज पाँच छः होता है, लेकिन एक आध दो मैचेज ही डाला जाता है, एक ही मैचेज डाला जाता है dream11 पे, तो उसमें देखते हैं क्या होता है क्या नहीं, लेकिन मैं इनको लेके जाऊंगा मैं, ठीक है, मैं रिस्क लूँगा, मैं इनको लेकर के जाऊंगा। डग ब्रेसवेल भी आपको खेलते हुए दिखने वाले हैं इस मैच में, तो बहुत सारे बॉलर आपको दिखने वाले हैं इस मैच में और बहुत ही तगड़ा वाला परफॉर्मेंस भी करता हुआ दिखेगा, तो अंडर एस्टिमेट नहीं करना, लेके जाना। बेन एलिसन कम मौका है, खेलेगा भी तो उतना कुछ खास नहीं बनेगा। उसके बाद आते हैं माइकल पीपर, इनका भी स्क्वाड में नाम है लेकिन परफॉर्मेंस में उतना कुछ खास नहीं दिखने वाला है। फिरोज खुशी के ऊपर आओगे तो कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है। और पॉल वाल्टर का देखोगे तो दस एक चौबीस चौंतीस पिछले साल का रिकॉर्ड था, तिरानवे छियानवे और एक सौ इकतालीस, बंदा बनाया है स्कोर, ठीक है। अब लेकिन ये डिपेंड करता है कि इनको टीम कप्तान कहाँ पर खिलाती है, कैसे इनको यूटिलाइज करती है, वो सारा कुछ देखने लायक रहेगा। लेकिन वो सारा कुछ मैं आपको आपके ऊपर छोड़ता हूँ अभी। अभी तो जब इनके स्क्वाड में नाम आएंगे ना तो फिर देखा जाएगा कि कैसे इनको खिलाया जा रहा है, कैसे नहीं खिलाया जा रहा है, ठीक है। तो वो सारा कुछ मैं आपको आगे बताऊंगा। तो दोस्तों ये मैंने सारे बता दिया आपको, डिस्कस करके समझा भी दिया कि कैसे कैसे आपको कैसे कैसे रोटेट करना चाहिए। तो भैया अब जो नेक्स्ट टीम है उसके बारे में फटाक से डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो केट, केंट टेस्ट है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। उससे पहले मैं बताता हूँ कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है और वीडियो को लाइक नहीं करते हो ना तो थोड़ा सा दुख होता है अंदर से, इसीलिए बोलता हूँ कि वीडियो को लाइक वगैरह करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। सबसे इंपॉर्टेंट है चैनल को सब्सक्राइब करना। देखो जो भी इंपॉर्टेंट मैचेज होता है ना उसके मैं वीडियो देता हूँ और उसमें आपको सब्सक्राइब करने से एक चीज़ प्रॉफिट होगा ना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करने से कि जब भी मैं वीडियो डालूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आप फिर आपको मालूम ही चल जाएगा कि फिर कौन से मैचेज आपको खेलने चाहिए, ठीक है। तो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था इस मैच में भी कि आपके लिए जैकपॉट बनने वाला है, ठीक है। तो आपको समझ में आ जाएगा। और लाइक करने से एक चीज़ प्रॉफिट होता है, मुझे प्रॉफिट तो कुछ नहीं होने वाला है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा पैसा मिलेगा लाइक से, एक अंदर से मोटिवेशन एनर्जी बनती है कि लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, लोग मुझे देखना चाह रहे हैं और भी मेहनत करने का लगन बनता है अंदर से। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ कि थोड़ा सा वीडियो को लाइक वगैरह करो, सपोर्ट करो और फिर हम लोग, मैं तो बढ़ूंगा साथ ही और साथ साथ मैं आपको लेकर के भी चलूँगा, तो थोड़ा सा ये ध्यान रखना। और जो भी हूँ आप ही की वजह से हूँ, तो बस सपोर्ट ऐसे वगैरह दिखाते रहो, फिर हम लोग आगे बढ़ते भी रहेंगे। अब देखो केंट टेस्ट का क्या परफॉर्मेंस है, ये अभी जो रिसेंटली दो मुकाबले खेली है ना, उसमें एक मैच हार के आ रही है और एक मैच जीत के आ रही है। और पिछले साल कहीं का देखोगे ना तो जो जो विन किया ना वो वीक टीम से खेली है और जो भी स्ट्रॉन्ग टीम से खेली है वो हार के आ रही है। तो ये मत सोचना कि पिछले साल इनका जो तीन मैचेस मुकाबला है वो जीत के आ रही है, वो ऐसा नहीं है कि बहुत अच्छा खासा टीम है, इनके टीम में उतने खास कोई प्लेयर भरे पड़े हैं नहीं, तो ये थोड़ा ध्यान रखना। अब चलो मैं इनके प्लेयर का स्टार्ट्स बताता हूँ। अब देखो पिछले बार इनके सारे, अभी इनका स्क्वाड डिटेल से आया नहीं है, हालांकि पिछले साल, पिछले बार जो इनके स्क्वाड जो खेले थे वो यही था, Ben Compton, Zak Crawley, Daniel Bell Drummond, Denly Lining, Cox, Billings, Stuart Evison, Matt Quinn, Conor McKerr और माइकल हॉगन, यही आपको खेलते हुए दिखेंगे। अब चलो इनके प्लेयर का स्टार्ट डिस्कस करते हैं। बेन कॉप्टन का देखो अभी जो परफॉर्मेंस रिसेंटली करके आ रहा है एक सौ चौदह और अठासी मारा है, ठीक है। पिछले साल का रिकॉर्ड देखो तिरसठ अगर छोड़ देना तो सारे मैच में बंदा दो जीरो पाँच चार, और कल के मैचेज में भी यही होने वाला है, ये बंदा नहीं चलेगा, ठीक है। मैं हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ ये बंदा आपको नहीं चलता हुआ दिखेगा और मेरे टीम में शायद ही मैं इनको लेकर के जाऊँ अपने टीम में, तो थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। आगे बात करते हैं जैक क्रॉली के ऊपर। अब देखो इनका दो हज़ार बाईस का परफॉर्मेंस देखोगे तो उनासी रन है, कुछ खास नहीं है, और रिसेंटली अभी जो खेला है उसमें भी कुछ खास नहीं है, हालांकि इक्यानवे बनाया है तो ध्यान रखना, लेकिन मुझे कुछ खास नहीं लगा गाइस, तो मैं बोलूँगा आप इनको ग्रैंड लीग में प्रीफर करो, ठीक है।
डैनियल बेल ड्रमंड, आप इनका देखो सत्ताईस रन, बत्तीस रन और चालीस रन। कल के मैचेस में ये भी नहीं बनेगा। हालांकि आपको बॉलिंग दस बारह ओवर डाल देता है, उसमें अगर इसको विकेट मिल जाता है तो अच्छा खासा है, लेकिन मुझे कुछ खास नहीं लगा तो मैं अभी के लिए ज़्यादा प्रीफर नहीं करूँगा। डायरेक्टली मैं बात करता हूँ, पिछले साल का भी रिकॉर्ड देखोगे तो उनहत्तर एक सौ बारह बना रखा है, लेकिन मुझे कुछ खास नहीं लगा तो मैं अभी के लिए प्रीफर नहीं करूँगा। हाँ, हालांकि थोड़ा बहुत बॉलिंग करता है तो फिर शायद अपनी टीम में लेकर के जा सकते हो। जॉय डेनली के ऊपर आते हैं, इनके 141 के पिछले साल का परफॉर्मेंस छोड़ दो ना तो कुछ खास नहीं है। उनसठ बनाया है, अड़तीस बनाया है और ये साल भी कुछ खास नहीं कर रहा है तो मेरे टीम में नहीं रहेगा। जैक लिनिंग, अब इनका देखो रिकॉर्ड इकतालीस, नब्बे और कुछ खास नहीं है। अब यहाँ देखो पिछले इस साल जो खेला है उसमें सड़सठ रन बनाया है, बाकी कोई मैच में परफॉर्मेंस उतना कुछ खास नहीं है तो आप नहीं लेकर के चलो, because wicket गिरेंगे यार, इनके विकेट गिरेंगे, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। जॉर्डन कॉक्स के ऊपर आते हो तो यहाँ देखो क्या है, सत्रह उनतीस पाँच बना रहा है, कुछ खास नहीं है। और पिछले साल का इनका परफॉर्मेंस अड़तालीस उनासी पैंसठ। और एक चीज़ इंपॉर्टेंट रखना, जो भी विकेट कीपर होगा ना वो आपको एक तो विकेट कीपिंग के पॉइंट देगा, स्टंपिंग से दे, कैचिंग से दे, जैसे भी दे, पॉइंट आपको अच्छा खासा देने वाला है। और यहाँ आपको बैटिंग से तो जो देगा तो देगा ही, तो थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। सैम बिलिंग्स के ऊपर आते हैं, कैप्टन प्लस विकेट कीपर, बहुत तगड़ा वाला प्लेयर, लेकिन यहाँ पर कुछ खास नहीं कर रहा है। आईपीएल में भी इनको जगह नहीं मिला है भाई खेलने के लिए, और यहाँ पर भी कुछ खास नहीं करते हुए दिखेंगे, तो आराम से ग्रैंड लीग में रोटेट करना, ठीक है। जोएल डेविसन के ऊपर आते हैं, अब इनका देखो चार विकेट बंदा निकाला है, निन्यानवे रन भी बनाया है, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि कल के मैचेज में आपको बनाता हुआ दिखे, मैं प्रीफर नहीं करूँगा, ठीक है। मैट क्यूनिन, कुछ भी हालत हो जाए, किसी भी कंडीशन हो, आप इनको बिल्कुल भी मत छोड़ना। ये बंदा अगर खेलता है तो आपके लिए परफॉर्मेंस करके देगा ही देगा। तीन विकेट, तीन विकेट, छः विकेट, दो विकेट, दो विकेट, परफॉर्मेंस लाजवाब है। चार विकेट, दो विकेट, दो रन, परफॉर्मेंस इनका अच्छा खासा रहता है। विकेट से आपको ज़्यादातर ज़्यादातर विकेट ले ही लेता है, तो थोड़ा ध्यान रखना। कोनर डेम्पसी कुछ खास आपको क्लिक करता हुआ नहीं दिखेगा। और माइकल होगन, ठीक है, ये भी आपके लिए कुछ खास नहीं। तो इनका स्क्वाड अभी डिक्लेयर नहीं हुआ है, पिछले वाले जो इनके स्क्वाड थे वो हिसाब से मैं बता रहा हूँ, और बाकी सारे बेंच के प्लेयर हैं, ये देख लो। अगर इनमें से कोई खेलता है तो विद स्टैट्स मैं आपको बता दूंगा telegram पे, ठीक है। तो दोस्तों मैंने आपको सारे प्लेयर के स्टैट्स वगैरह समझा दिया, I hope अभी तक तो आप समझ गए होंगे। अब बात रही क्या dream11 पे टीम बनाने की। अब तो हम लोगों ने कहानी सारा कुछ समझ लिया, अब हम लोग क्या करते हैं, dream11 की टीम बनाते हैं। अब देखते हैं टीम कैसे बनाना है। और कॉन्टेस्ट, एक चीज़ सबसे पहले समझ लो कि कॉन्टेस्ट आप पहले से ज्वाइन करके रखो, ठीक है। बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जिनका सिलेक्शन ज़्यादा हाई है लेकिन बंदा कुछ दम वाला नहीं है, ठीक है। तो आप प्रॉफिटेबल वाले हो जाओगे। कॉन्टेस्ट जितना मन जितना ज्वाइन करो, कल के मैचेस ये नसीब ही खराब रहेगा तो ही हम लोग हारेंगे, नहीं तो अच्छा खासा हम लोग के लिए जाएगा। पेसर के लिए अच्छा खासा फ्रेंडली पिच है, एवरेज स्कोर यहाँ दो सौ चौरासी बनता है और आपके आपको यहाँ पर स्कोर अच्छा खासा दिखेगा। अगर यहाँ पर ईसेस की टीम पहले बैटिंग करती है ना तो स्कोर तो बहुत ज़्यादा लगता हुआ दिखेगा यार, तीन सौ साढ़े तीन सौ बनता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो थोड़ा ध्यान रखना। और केंट की टीम अगर पहले बैटिंग करती है तो इनके विकेट बहुत जल्दी गिरेंगे और बॉलर सारे ईसेस के भर लेना, ठीक है। ऐसे भी मैं ईसेस के बॉलर ज़्यादा लेके जाऊँगा। अब विकेट कीपिंग से बात करते हैं तो भैया वीडियो को लाइक वगैरह कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में बताओ वीडियो कैसी लग रही है, ठीक है। समझ में आ रहा है या नहीं समझ में आ रहा है, मेरी मेहनत लंग रंग ला रही है नहीं रंग ला रही है, ठीक है। तो अब बताते रहो कमेंट में। अब चलो मैं आगे बात करता हूँ। एडम रोसिंगटन आपको सबसे पहला बात खेलने वाले नहीं है इस मैच में, ठीक है।
और अभी तो केंट का आया नहीं है, केंट का स्क्वाड तो मैं अभी बता नहीं सकता हूँ, पीपर आपको खेलते हुए दिखेंगे, ठीक है, बटलेन बटलमैन नहीं खेलने वाले हैं। तो आपको यहाँ से विकेट कीपिंग सेक्शन से जो ही सबसे बेट बेस्ट बेटर चॉइस है, एक जॉर्डन कॉक्स है, एक सैम बिलिंग्स है। अब देखो कि खेलता कौन है, ठीक है। सैम बिलिंग्स खेलता भी है तो मुझे कुछ खास प्लेयर नहीं लगा, हालांकि नब्बे परसेंट के करीब सिलेक्शन है, छियासी परसेंट, और इनका जॉर्डन कॉक्स का देखो तो ट्वेंटी थ्री परसेंट है, लेकिन बंदा बहुत तगड़ा वाला है जॉर्डन कॉक्स। हंड्रेड परसेंट आप अपनी टीम में लेके जाओ, परफॉर्मेंस लाजवाब, कभी भी दिक्कत वाली नहीं देगा परफॉर्मेंस, और आपको मतलब पचास साठ भी बना देगा ना स्कोर, और प्लस विकेट कीपिंग के पॉइंट दे देगा, तो आपके लिए अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिख जाएगा, ठीक है। तो आप इन्हीं को लेकर के जाना। बैटिंग सेक्शन पे आते हैं, ठीक है। तो देखो बैटिंग सेक्शन पे देखोगे तो डी लॉरेंस है, आप अपनी टीम में लेकर के हंड्रेड परसेंट जा सकते हो, अच्छा खासा प्लेयर बन सकता है आपके लिए, बैटिंग से तो परफॉर्मेंस करके देगा ही देगा। जेड क्रॉली मैं अभी के लिए नहीं प्रीफर कर रहा हूँ, एलिस्टर कुक को आप चाहते हो लेकर के जाना, जो कि पिछले साल अच्छा खासा शतकीय पारी खेला था, आसानी वाली टीम भी स्ट्रॉन्ग उतनी नहीं है, तो शायद आपको स्कोर करता हुआ दिख जाए। यहाँ से जॉय डोनली आपको खेलते हुए दिखेंगे, टॉम वेस्टनी दिखेंगे, निक ब्रॉनी दिखेंगे, ठीक है। परफॉर्मेंस इनका कुछ खास है नहीं, ठीक है। अगर आप चाहते हो तो यहाँ से टॉम वेस्टनी को रख सकते हो, बिकॉज मैंने आपको स्टैट्स इनका दिखाया था, एक मिनट में दिखा देता हूँ आपको ताकि आपको अच्छे ढंग से समझ में आ जाए कि इनका क्यों लेकर के जाना चाहिए। निक ब्रॉनी का तो कुछ खास है ही नहीं, तो मैं लेकर के जाऊँगा नहीं। और टॉम वेस्टनी का देखो अभी दो मुकाबले खेले हैं, उसमें अच्छा खासा इनका था तैंतालीस और अड़तालीस, तो ये आपको परफॉर्मेंस करता हुआ दिखेगा, तो अपने टीम में आप लेकर के जा सकते हो। सिलेक्शन देखो यार कितना कम है, कितना कम सिलेक्शन है, दस परसेंट के केवल सिलेक्शन है, परफॉर्मेंस तो करके देगा भाई, ठीक है। और यहाँ से मुझे और कोई खास प्लेयर नहीं देखा। फिरोज़ खुशी आपको कहने के फिर फिरोज़ खुशी आपको इनका स्क्वाड में नाम है तो खेलते हुए दिख सकते हैं आपको, ठीक है। टवेंडा मुंबई नहीं खेलने वाले हैं, ठीक है। नीचे देखते हो तो गाइज आरदास हैं, जॉस रिमल हैं, सारे बंदे आपको खेलते हुए नहीं दिखने वाले हैं। तो यहाँ से मैंने दो प्लेयर को सिलेक्ट किया है अभी के लिए। हो सकता है मैं एलिस्टर कुक को फाइनल टीम में रख लूँ। बेन कॉप्टन भी आपके लिए बहुत अच्छा खासा पिक बनेंगे। केंट की तरफ से केंट पहले बैटिंग करती है तो फिर आप इनको लेकर के जा सकते हो, बाकी मुझे और कोई खास नहीं लगा। डेनली को मैं रखूँगा नहीं गाइस, ठीक है। अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर। यहाँ से मैं लेकर के जाऊँगा क्रीचली, डग ब्रेसवेल। लीनिंग के ऊपर थोड़ा सा मुझे डाउट है, मैं नहीं रखूंगा। सिमोन हार्मर मेरे टीम में रहेंगे। ड्रमंड ऑलराउंडर प्लेयर हैं, बहुत तगड़ा आपको परफॉर्मेंस करते हुए दिख सकते हैं, बट मैं अभी के लिए प्रीफर नहीं कर रहा हूँ। आपको वाल्टर दिखेंगे खेलते हुए, लिंडे नहीं दिखेंगे शायद आपको खेलते हुए। बाकी यहाँ से मुझे और कोई खास प्लेयर नहीं लगा है। लास्ट में डिस्कस करेंगे कि किसको रखना है किसको नहीं रखना है। अभी चलो ना पहले बॉलिंग सेक्शन पर देख लेते हैं। यहाँ से मैं लेके जाऊँगा जेमी पॉटर को। गिलक्रिस्ट शायद नहीं खेलते हुए दिखें, कुक तो कुक हंड्रेड परसेंट नहीं खेलने वाले हैं। सबसे पहले ये समझ लो कुक आपको खेलते हुए नहीं दिखने वाले हैं। ये रिचर्डसन आपको खेलते हुए नहीं दिखेंगे। क्विनिन आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर बनेंगे, लेकर के जाओ। अर्शदीप सिंह का भी नाम यहाँ पर ऐड कर दिया गया, लेकिन ये बंदा आईपीएल खेलने में व्यस्त है। जैसे ही आईपीएल खत्म होगा आपको काउंटी में दिखेगा खेलते हुए, ठीक है। यहाँ से स्नैटर को रखो और नीचे से अगर कोई प्लेयर खेलता है तो वहाँ से आपको कोई खेलता हुआ नहीं दिखेगा। नीचे से ऐसे कोई देख लेते हैं कि कोई खास प्लेयर है या नहीं है, ठीक है।
ताकि मैं आपको बता दूं। तो नीचे से कोई और कोई खास प्लेयर नहीं है जिसको अपनी टीम में आप ले रोटेट करो। अगर गिलक्रिस्ट खेलता है तो फिर आप टीम लेकर के जा सकते हो, बट चांसेस कम है, नहीं खेलता हुआ आपको दिखेगा, ठीक है। तो ये सारे जो प्लेयर थे मैंने रख लिया। ग्रांट स्टीवर्ट खेलते हैं तो फिर अपनी टीम में हंड्रेड परसेंट लेके जाना गाइस, और मुझे यहाँ से और कोई खास प्लेयर नहीं दिख रहा है। तो जो भी इंपॉर्टेंट थे मैंने डिस्कस कर लिया। अब आपको दो प्लेयर रखना है, तो बॉलिंग सेक्शन से तो मुझे कोई खास दिख नहीं रहा है। अब आपको देखो दो प्लेयर का रखना है ना, तो यहाँ से डी बेल ड्रमंड है, आप इनको रख लो, आपके लिए अच्छा खासा प्लेयर बन सकता है, इंपॉर्टेंट बन सकता है। पॉल वाल्टर है, आप इनको भी प्रीफर कर सकते हो, या फिर आप यहाँ जाते हो तो एलेस्टर कुक है, आप इनको रख सकते हो, बेन कॉप्टन है, आप इनको भी रख सकते हो, ठीक है। लेकिन आपको एलेस्टर कुक से ज़्यादा पॉइंट आपको डी बेल ड्रमंड दे देंगे, ठीक है। तो because आपको बॉलिंग करता हुआ दिखेगा बंदा और बैटिंग भी करेगा, ठीक है। तो एक बंदा ये हो गया, और फिर मैं एक बंदा एलिस्टर कुक को रख लेता हूँ, या फिर मैं बेन कॉप्टन के साथ भी जा सकता हूँ। जो भी होगा वो मैं आपको telegram पे बता दूंगा। अभी के लिए ये टीम है गाइस, ये बिल्कुल भी हमारी फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम आपको मिलेगा telegram चैनल पे, तो telegram चैनल से जल्दी जा करके ज्वाइन कर लेना। और बात रहा कैप्टन वाइस कैप्टन का, तो थोड़ा सा देखो डिफिकल्ट तो यहाँ पे कुछ बोलूँगा नहीं मैं, चॉइसेस आपके लिए क्या क्या रहने वाले हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, ठीक है। ये देखो मैं आपको बताता चलता हूँ। सिमोन हार्मर सबसे इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे कल के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। सिलेक्शन भी इनका बहुत ज़्यादा कम है, कैप्टनसी का सिलेक्शन तो और भी ज़्यादा कम है, ध्यान रखना। और मैट क्रिचली ये भी आपके लिए रहेंगे captain vice captain, Doug Bracewell captain vice captain में रहेंगे, जैमी पॉटर रहेंगे। ये ये जो मैंने चार बंदे को सर्किल किया ना, ये चारों बंदे आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सबसे बेस्ट रहने वाले हैं, तो अंडर एस्टिमेट मत करना, यही चारों में से मेरे सी और बी सी रहने वाले हैं। और बात रहा कि मैं किसको कर रहा हूँ अभी के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन, तो मेरा भी जेमी पॉटर रहेगा कैप्टन, और वाइस कैप्टन में सेमॉन हार्मर को कर रहा हूँ, या फिर मैं मैट क्रिचली को भी कर सकता हूँ, ठीक है, या फिर मैं डग ब्रेसवेल को भी कर सकता हूँ, और इधर रिवर्स भी कर सकता हूँ। हो सकता है मैं इनको भी सी कर लूँ, या फिर ये तीनों में से किसको कैप्टन वाइस कैप्टन कर लूँ, जो भी होगा मैं बता दूंगा आपको telegram पे। तो telegram चैनल से जल्दी जाकर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जल्दी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें दोस्तों, जय हिंद।